So now rail Vikas Nigam limited RVNL अब देखिए यहाँ पर लगा है लोअर सर्किट, रिजल्ट्स आए थे, रिजल्ट के बाद एकदम यहाँ पर जो है ना फ्लैट कारोबार और उसके बाद लोअर सर्किट है। अब ऐसा क्या हुआ कि rvnl के अंदर लोअर सर्किट लग गया, जबकि नंबर्स अगर देखें क्वार्टर दर क्वार्टर तो अच्छे थे। क्या समझना है, क्या rvnl के अंदर एक तेज गिरावट आने वाली है या रिटेल इन्वेस्टर का पैसा डूबने वाला है? जरा समझते हैं, क्योंकि Irctc ऐसा डर लग रहा है। तो अभी देखिए, अगर आप यहाँ पर इरकॉन को देखिए, आईआरएफसी को देखिए और Irctc, Irctc के नंबर भी फ्लैट आए थे एकदम, ज़्यादा कुछ खास था नहीं, गिरावट हुई पर रिकवरी हो गई। देखिए अब ग्रीन में आ चुका है और यही यहाँ पर जो है ना मेन बात है। मतलब अगर आप देखें स्टॉक्स में, रेलवे स्टॉक्स के, तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिली है, लेकिन इतना भी नहीं कि यहाँ पर जो है ना अंडर परफॉर्म कर जाए, तो ये एक सबसे बड़ी बात है। तो अभी यहाँ पर जो ना रेलवे स्टॉक्स जो है वो ठंडे पड़ते हुए नजर आए हैं, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पर rvnl और बाकी स्टॉक जो है ना वो बिल्कुल बर्बाद हो गए या आपका पैसा बर्बाद होगा। आपका पैसा बिल्कुल भी बर्बाद नहीं हुआ। जहाँ तक बात है Irctc की, तो उसका यहाँ पर ना मामला ही कुछ अलग था। उसको पहले तो खींचा गया बुरी तरीके से, 300 का स्टॉक कहाँ छः सात हजार रुपए पर बिकवा दिया गया। आप समझ सकते हैं तो कितना ह्यूज यहाँ पर जो है ना एक, एक ना मैनिपुलेशन यहाँ पर जो है ना हुआ था Irctc के अंदर मोनोपोली के नाम पर। तो वो केस थोड़ा सा डिफरेंट है, rvnl का केस थोड़ा सा डिफरेंट है। rvnl का ऐसा कुछ नहीं है, नंबर्स rvnl को खींचकर यहाँ तक लेकर आए। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो आपको तेजी दिख रही है ये rvnl के नंबर्स, क्योंकि मार्केट है सोचता है फॉरवर्ड, अब ये कहने की बातें हैं, मार्केट आगे की सोचता है और फिर यहाँ पर क्या होती है, दिक्कत आ जाती है। तो तेजी पहले हो गई, अब जो तेजी नंबर्स के टाइम होनी थी वो नंबर से पहले यहाँ पर होती हुई नजर आई, क्योंकि रेलवे स्टॉक्स है और रेलवे यहाँ पर जो है ना अच्छा खासा कारोबार यहाँ पर हो रहा है और रेलवे ऑर्डर्स यहाँ पर ऑर्डर बुक जो है ना वो अच्छी खासी है, तो यहाँ पर जो है नंबर्स अच्छे आने हैं। तो यहाँ पर नंबर्स तो अच्छे आए हैं, बट उससे पहले ही यहाँ पर जो है ना वो एक बड़ी तेजी हो गई थी जिसका खामियाजा जो है वो इस वक्त देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर स्ट्रक्चर अगर आप कहें तो बर्बाद हो गया, बर्बाद तो नहीं हुआ है, यहाँ पर बहुत उम्मीद है। दो ऐसे लेवल्स है जो कि आपको नोट करने होंगे, लेकिन उससे पहले जरा क्वार्टरली नंबर्स पर नजर रख लीजिए और ईयर ऑन ईयर क्या होता है जरा देख लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं, किसी कंपनी का अगर आपको बिजनेस देखना है कि उसका बिजनेस कैसा परफॉर्म कर रहा है तो आप सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर दर क्वार्टर देखें। मार्केट में जितने लोग हैं उन्हें देखने दीजिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, आप क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए। अगर आपको सिर्फ बिजनेस को ही समझना है कि बिजनेस कैसा रन कर रहा है, बिजनेस आउट परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है ना। और जब आपको देखनी है कि आउट परफॉर्मेंस कितना किया है तो आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नेट सेल और नेट प्रॉफिट को कंपेयर करिए, ना कि आप year on year basis quarter पर, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिए। तो देखिए rvnl में यहाँ पर जो पीक था, जो नेट सेल का कमाई का जो पीक था वो भैया 2022 से मार्च में था, 6,437 करोड़ का यहाँ पर जो है नेट सेल थी।
तुरंत यहाँ पर 2022 जून के जब रिजल्ट आए, यानी कि Q1 के जब रिजल्ट आए, तो भैया आपको पता चला कि छः हज़ार चार सौ सैंतीस करोड़ से घटकर चार हज़ार छः सौ चालीस करोड़ की नेट सेल रखी। उसके बाद जो डेंट पड़ा है तो भैया वो तो स्टॉक वहीं का वहीं था, थोड़ा सा इधर उधर हो गया, बट ठीक है। अभी क्या हुआ है, जो डेंट पड़ा था 2022 से मार्च से 2022 से जून का, भाई वो क्यू क्यू फोर से क्यू वन का यहाँ पर जो है ना अगर आप देखें तो वो अब रिकवरी हो रही है। चार हज़ार छः सौ चालीस करोड़ से आज कहाँ पर पाँच हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ पर नेट सेल पहुँच गई है और लगातार हर क्वार्टर में बढ़ी रही है, ठीक है ना। तो ये एक अच्छी बात है, लगातार परफॉर्मेंस जो है वो बना हुआ है। हालांकि ये कंटिन्यू नहीं रहता है, जैसा कि अगर आप कहें कि पिछले क्वार्टर में दस परसेंट हो गया था, इस क्वार्टर में बारह परसेंट, ऐसा यहाँ पर जो है ना नहीं रहता। कभी कभार यहाँ पर अप एंड डाउन दिख जाते हैं, बट ठीक है, कभी कभार ज़्यादा भी हो जाता है। तो ये एक कंटिन्यू एकदम वो एक फ्लो में जो चलता है ना ग्रोथ, वो एकदम नहीं है, कभी कभार अप्स एंड डाउन्स आ जाते हैं। और अगर आप क्वार्टर दर क्वार्टर अगर आप देखें तो 2022 से दिसंबर से 2023 मार्च का अगर आप देखें तो Q3 में 5012 करोड़ की नेट सेल थी, Q4 में बढ़कर 5719 करोड़ की नेट सेल यहाँ पर पहुंच गई है। तो इसमें एक अच्छी बात ही है ना। लेकिन प्रॉब्लम पता है कहाँ हुई है? प्रॉब्लम हुई है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है, बट ये थोड़ी सी प्रॉब्लम तो है ही। 382 करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट था 2022 से दिसंबर में, यानी कि Q3 में, जो कि 2023 से मार्च में यानी Q4 में घटकर 359 करोड़ का रह गया है। सो दैट्स द प्रॉब्लम. शायद यही मार्केट ने सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो है ना समझ लिया है कि प्रॉफिट पर डेंट है, ना कि नेट सेल पर। तो कमाई तो हर क्वार्टर में बढ़ रही है, बट प्रॉफिट जो है ना वो घट गई है। तो ये एक प्रॉब्लम की बात है जो जिस वजह से यहाँ पर जो है ना आपको एक अंडर परफॉर्मेंस दिखाई दे सकती है, हो सकता है कंसोलिडेट करे इसकी वजह से। तो नंबर्स जो है ना वो कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा अगर आप कहें फायर वर्क नहीं है, फायर वर्क तो बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। फायर वर्क तब कहेंगे जब ये 2022 मार्च के जो नेट सेल है 6000 प्लस करोड़ की, जब ये इसको क्रॉस कर देगा, rvnl अपने पीक को क्रॉस कर देगा, तब यहाँ पर जो है ना ये काम करेगा कुछ। फिलहाल जो है ना आप ये समझिए कि फंडामेंटल तो हमें समझ में आ गया, पी रेशियो ठीक ठाक जगह पर है, सब कुछ अच्छा प्लेस्ड है, फाइनेंशियल भी एकदम ठीक ठाक है, न्यूट्रल है, बहुत ज़्यादा खास नहीं है। इसकी वजह से मुझे लगता है कि यहाँ पर जो है ना एक कंसोलिडेशन का मोड रहेगा, यहाँ पर एक रेंज में रहेगा, जो अपसाइड एक सौ चालीस रुपये का यहाँ पर जो है ना एक ऊपरी रेंज है और निचले रेंज यानी एक सौ रुपये के आसपास पॉसिबल कि ये इस रेंज में बना रहे। अब ज़रा देखिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है। नई तेजी आप ध्यान रखिएगा तभी सबसे बड़ी होगी जब ये एक सौ चालीस रुपये का यहाँ पर जो है ना लेवल क्रॉस करेगा, जो कि हाल फिलहाल में लग नहीं रहा, समझ में नहीं आ रहा, इन नंबर्स के बेसिस पर ये लग नहीं रहा। फंडामेंटली यहाँ पर कोई तेजी यहाँ पर मुश्किल है। हम देखते हैं सपोर्ट कहाँ कहाँ पर है। देखिए सबसे बढ़िया एक बात है, एक सौ ग्यारह, ये लेवल यहाँ पर जब ये गिरावट हो रही थी एक सौ चालीस रुपये से, तो एक सौ एक सौ ग्यारह रुपये का लेवल ही था rvnl के अंदर, जहाँ से ये गिरावट यहाँ पर रुकी थी और वापस यहाँ पर 120, 123 के लेवल आए थे। अभी फिलहाल गिरावट है, बट यहाँ पर जो है ना 111 वो लेवल था जहाँ पर गिरावट रुकी थी। तो 111 अगर इसके अंदर टूटता है और 111, 110 के लेवल्स टूटना स्टार्ट हो गए, उसके नीचे चलना स्टार्ट कर दिया, पहले दिन अगर टूट गया 111, सेकेंड डे जरूर देखिएगा कि क्या 111 के नीचे ही क्लोज हो रहा है। अगर नीचे क्लोज हो रहा है तो फिर यहाँ पर 111 का लेवल जो है ना वो नहीं, यहाँ पर जो है ना तवज्जो दे रहा है स्टॉक। सेकेंड डे हमेशा कंफर्मेशन होता है, कंफर्मेशन डे। अदरवाइज क्या होता है कि पहले दिन टूटा, सेकेंड डे क्या है एक सौ ग्यारह रुपए के ऊपर बंद हो गया, उसमें क्या है कि रिटेल इन्वेस्टर मात खा जाता है। तो यहाँ पर ये सेकेंड डे कंफर्मेशन डे होता है। अब चलिए 111 का लेवल भी नहीं बचता है, चलिए मान लेते हैं कि किस जगह कौन सा लेवल होगा जो कि इंपॉर्टेंट होगा। ये जो आप रेड लाइंस देख रहे हैं ना, ये रेड कैंडल्स, ये है आपका 100.80। अगर मान लीजिए 111 का लेवल नहीं बचता है तो सिर्फ और सिर्फ यही लेवल है जो कि आपको सपोर्ट देने के लिए तैयार है, सौ रुपये अस्सी पैसे का, यानी कि सौ रुपये अस्सी पैसे और सौ रुपये का एक ना एक रेंज जो है वो निचले लेवल की रेंज है, वो सबसे बड़ा सपोर्ट का वर्क करेगी। सौ रुपये, सौ रुपये अस्सी पैसे के आसपास गिरावट अगर आती है एक सौ ग्यारह रुपये के लेवल को टूटने के बाद, तो कहीं ना कहीं संभलता वो दिखेगा। और वही कॉन्सेप्ट पहले दिन अगर टूटता है तो सेकेंड डे जरूर गौर करना है कि रिकवरी हो रही है क्या, उस लेवल के ऊपर बंद हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर सौ रुपए के नीचे सेकेंड डे भी अगर क्लोज हो रहा है तो फिर यहाँ पर जो है ना प्रॉब्लम की बात है, तो फिर यहाँ पर एक तेज गिरावट आ सकती है, ठीक है ना। अगर ये सौ रुपये का लेवल ही नहीं बचता और सेकेंड डे कंफर्मेशन डे सौ रुपये के नीचे ही बंद होता है, तो फिर यहाँ पर जो है ना एक टेक्निकल भाषा में माना जाता है कि सेकेंड डे कंफर्मेशन डे में ये लेवल टूट गया, इसके नीचे ही क्लोजिंग दे रहा है, ये एक अच्छी बात नहीं है। बाकी अगर मैनिपुलेशन करना होगा कुछ लोगों को तो वो कर देंगे, रिटेल को अगर चकमा देना होगा तो वो कर देंगे वो, बट ऐसा लग नहीं रहा। जब भी लेवल टूटता है तो फिर वो कहीं ना कहीं दिखता ही है। लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि ये सौ रुपये तक संभल जाए, अगर 111 भी नहीं टूट, टूटता है अगर 111 किसी कारण की वजह से, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं वो सौ रुपये, सौ रुपये अस्सी पैसे की वो रेंज संभाल लेगा इस स्टॉक को, ठीक ना। तो इस पर ध्यान रखिएगा। ये रहे लेवल्स, ऊपरी में यहाँ पर एक सौ चालीस रुपये ध्यान रखिएगा। एक सबसे बड़ी तेजी तभी हो सकती है जब एक सौ चालीस रुपये निकले, ये जो ऑल टाइम हाई है। फिलहाल जो है वो एक सौ तेईस रुपये, अगर एक सौ तेईस रुपये के ऊपर निकलता है, जो कि अभी टॉप बनाता है, यानी कि आपका मंडे के दिन, ठीक है ना, अगर वो निकलता है तो फिर यहाँ पर एक अच्छी बात रही, तो फिर कहीं ना कहीं अपसाइड का गुंजाइश है, हो सकता है ये स्टॉक 130 140 के लेवल पर भी जा सकता है। सो ये रहा rvnl के अंदर, इन लेवल्स पर जरूर नजर रखें। इन लेवल्स को कैसे प्ले करना है ये आपके ऊपर है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना मार्केट के अंदर हर मिनट एक अलग मूवमेंट है, उसको यहाँ पर समझाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, वो सिर्फ आपको ही समझना पड़ेगा। एक रेंज है जो कि आपको समझ में आनी चाहिए, उस रेंज को कैसे प्ले करना है, क्या चल रहा है, ये सब यहाँ पर जो है ना इन्वेस्टर को ही देखना है या ट्रेडर को ही देखना है। सो उम्मीद है इस बात को आप समझे होंगे। बहुत बड़ी अपसाइड की गुंजाइश नहीं है, बट अगर ये लेवल्स अपसाइड वाले जो है ना वो ब्रीच होते हैं तो यहाँ पर तेजी बन सकती है। निचले लेवल कहाँ पर सपोर्ट मिल सकता है, अगर गिरावट होती है तो ये लेवल्स रहे वो कहीं ना कहीं संभालने की कोशिश करेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपकी वीडियो में प्रॉब्लम है, कुछ पूछें कुछ बताएं उसका कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए वो तो धन्यवाद दोस्तों।